आज हम आपको इस वीडियो में पाइप नूजल बनाना सिखाएंगे इससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नहीं है तो किर्पया हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें कि दोस्तों पाइप नूजल के लिए हमने 22 में की हेक्स रोड लिये उसका हमने पहले प्रेस किया उसके बाद हम इसके लिए टर्निंग कर रहे है टर्निंग के लिए इसका हम जो साइज बनाएंगे वह बीस पाइंट आठ होगा देखें ये बीस पाइंट आठ दिखा रहा है इसमें अब हम इस पे ये उपर आधा इंची पाइप ते डालेंगे दोस्तों कूलेंट चला रखा है दोस्तों हमने इस पे जिससे कि हमारे टूल की धार जल्दी खराब ना हो और टूल हमारा ठंडा रहे है क्योंकि ये इस टील के पीस में चूली जल रही है तो इसलिए हम इसमें ज्यादा मोटे कट नहीं लगा सकते हैं कि तीन तीन डिक्री के या दो दो डिक्री के मैं इसमें कट डालने हैं कि विए इसमें में आखरी कट डाल दिया अब हम इसमें आधा हिंची ज़खेट चड़ा रहे हैं यह फ़ पाइप सोकेट ठीक चड़ गया हमारा यह 6 mm का डिल है दोस्तो पहले हम इसमें यह 6 mm का डिल कर रहे है इसके बाद हम यह 10 mm का डिल है जो कि हम इसमें 38 लंबाई तक लगा रहे हैं यह 16 mm का डिल है दोस्तो यह 17-11 तक लगा रहे हैं इसकी यह स्क्रैपर लगा रहे हैं दोस्तो हम इसमें इसमें धार हांप में न ले रहे हैं जो कि हमारा 4 mm का पार्टिंग टूल है सीधी पार्टिंग कर रहे हैं हम इसमें इसमें चाल देने की आप सकता नहीं होती यह 12 इंची का 5-3 बैंडिल पर हमने चड़ा लिया है पहले हम इसमें ही है इसकी लंबाई का प्रेस कर रहे हैं इसमें 11 इंची कर रहे हैं अब हम इसकी टर्णिंग कर रहे हैं उटर डाय टर्णिंग इसका साइज हमें 13.5 बनाना है और जो इसकी गहराई रहेगी या आप नंबाई कर रखने हैं दोस्तों वीडियो में अंतक बनेर हमार साथ और पूरा वीडियो देखें यह बनेर से साइज नापके देखते हैं एक कट और लेगा अब इसमें ह्याल में 30G का चै्मफर लगा रहे हैं दोस्तों इसमें, पाई जीभिषज नोजल टेपर करयें दोस्तों इसम जो कि YOU आट-ाथ मिलिमेटर की दूरी पर कर रहे हैं करें यह टेपर के हमने इसमें 4 स्टैप बनाये हैं चोथा हमारा स्टैप तइयार हो गया यह देखे दोस्तों अब हम इसे आपको जूम करके दिखाते हैं वीडियो आपको कैसी लेगी दोस्तों आप हमें कमेंट वक्ष में जरूर बताएं दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें मिलते हैं जल्दी नेक्स वीडियो में धन्यवाद